हे गाइस, मेरा नाम SHUBHAMGAUTAM और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल HIMACHALI RIDER। और अभी जो आप सामने गाड़ी देख रहे हैं, आप इसको जो है पहचान गए होंगे, ये है मारुति सुजुकी नेक्सा की jimny. और देख सकते हैं आप फ्रंट से जो आपको इस तरह के देखने को मिलेगी। और इसका ये जो है टॉप मॉडल है और इसका alpha मॉडल है, आप देख सकते हैं। और इसके साथ में अगर हम बात करें फ्रंट से, तो फ्रंट में आपको यहाँ पे सबसे पहले जो है टर्न इंडिकेटर देखने को मिलेगा, नॉर्मल हेलोजन वाला है। इसके साथ में यहाँ पे प्रोजेक्टर जो है वो एलईडी में दिया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रे जो है वो आपको इस तरह की जो ग्रिल देखने को मिलेगी, सिल्वर यहाँ पे रहेगा। और यहाँ पे सुजुकी का जो बड़ा सा लोगो दिया गया है, इस तरह से यहाँ पे भी आपको ग्रिल देखने को मिलेगी और नीचे भी आपको ग्रिल जो है देखने को मिलेगी। यहाँ पे नंबर प्लेट जो है वो लगाई जाएगी। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है आपको जो है वो नीचे जो फॉग लैंप जो देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है वो यहाँ पे वॉशर, यहाँ पे जो है वॉशर भी दिया जा रहा है, आप देख सकते हैं। इसके साथ में अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे जो है फेंडर पे जो है वो टर्न इंडिकेटर देखने को मिलेगा। वैसे जितने भी टॉप मॉडल होते हैं वहाँ पे जो है फेंडर पे जो है टर्न इंडिकेटर नहीं दिए जाते, वो दिए जाते हैं यहाँ पे ओ आर बी एम पर, लेकिन इसमें जो है वो फेंडर पे दिए जा रहे हैं क्योंकि इसको जो है वो रफ लुक जो है वो देनी थी, इस वजह से किया है ऐसा। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपको अलॉय व्हील देखने को मिलेगा और गन मेटल ग्रे कलर में जो इसका अलॉय व्हील रहेगा। और अगर हम इसके साइज़ की बात करें तो one ninety five eighty R fifteen inch का जो इसका जो है वो टायर साइज़ जो है देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो आपको बिग जो है वो ब्लैक जो है क्लैडिंग देखने को मिलेगी। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको बड़ा सा जो है वो ओ आर बी एम देखने को मिलेगा और ये इसका जो है इलेक्ट्रिक जो है वो एडजस्टेबल रहेगा और फोल्डेबल भी रहेगा। इसके साथ में अगर हम नीचे वाले वेरिएंट में जाते हैं तो वहाँ पे आपको जो है वो फोल्डेबल नहीं मिलेगा, लेकिन एडजस्टेबल जो है वो इलेक्ट्रिक रहेगा। इसके साथ में अगर हम बात करें तो ये जो है फाइव डोर वाली jimny है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको डोर देखने को मिलेगा और यहाँ पे मिलेगा। और अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है वो को ड्राइवर साइड जो है वो आपको यहाँ पे जो है रिक्वेस्ट सेंसर जो देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर है और यहाँ पे जो है की के लिए जो है वो दिया जा रहा है। इसके साथ में मैं आपको सबसे पहले जो है वो रियर लुक जो दिखाता हूँ, तो रियर लुक जो है वो इस तरह की रहेगी, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है वो jimny जो है वो लिखा हुआ देखने को मिलेगा। इसके साथ में यहाँ पे जो स्पेयर व्हील लगाया गया है सेम साइज़ का रहेगा। और सुजुकी का जो लोगो यहाँ पे है, नेक्सा जो है उसकी ब्रांडिंग यहाँ पे की गई है। यहाँ पे हिंजेस जो है वो हाइड किए गए हैं, उनको दिखाया नहीं गया है। इसके साथ में ऑल ग्रिप यहाँ पे जो उसकी बैचिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि ये फोर बाई फोर है तो ऑल ग्रिप जो है यहाँ पे जो है उसको लिखा गया है। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है हाई माउंट जो स्टॉप लैम्प जो देखने को मिलेगा। इसके साथ में यहाँ पे जो है वो एंटीना आपको यहाँ पे साइड में देखने को मिलेगा। और इसमें रियर में जो है वो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं वाइपर है, इसके साथ में डिफॉगर जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ में अगर हम बात करें तो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो दो सौ दस एम mm जो है वो रहेगी, आप देख सकते हैं। इसके साथ में लुक की बात करें तो लुक जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है, काफ़ी मस्त लग रही है गाड़ी, क्योंकि इसको जो है वो सभी वेट कर रहे थे इस गाड़ी का, लेकिन जो है वो वेट जो है वो बिल्कुल जो है वर्थ रहा है, क्योंकि गाड़ी जो है बहुत अच्छी जो है वो बनाई है सुजुकी ने। इसके साथ में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको रिवर्स लैंप जो देखने को मिलेगा, इसके साथ में यहाँ पे जो है टर्न इंडिकेटर का रहेगा और ये ब्रेक लाइट का रहेगा। इसके साथ में यहाँ पे जो नंबर प्लेट लगेगी और यहाँ पे जो है रियर को जो है वो कैमरा लगाया गया है। इसके साथ में यहाँ पे जो नीचे जो है लाइट्स रहेंगी नंबर प्लेट के लिए। चलिए अब हम बात करते हैं इसकी की की। तो आप देख सकते हैं इसकी की जो है वो आपको इस तरह से देखने को मिलेगी। नॉर्मल जो सुजुकी देता है उसी तरह की इसकी की जो है वो रहेंगी। अभी जो है इस गाड़ी के अंदर चलते हैं तो आप देखें यहाँ से जो रिक्वेस्ट सेंसर जैसे मैंने प्रेस किया तो गाड़ी जो अनलॉक हो गई और आप देख सकते हैं इस तरह की जो इसकी डोर ट्रिम रहेगी। सबसे पहले तो इसकी साउंड को बंद करते हैं, यहाँ से लाइट्स को बंद करते हैं और टिकटॉक को भी बंद करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ड्राइवर डोर की जो ट्रिम है वो इस तरह की देखने को मिलेगी। पूरा रफ लुक जो है वो आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। इसके साथ में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको क्रोम में जो डोर हैंडल देखने को मिलेंगे, इसके साथ में ग्रैब हैंडल इस तरह का रहेगा। और यहाँ पे जो है नीचे जो है मैगजीन के लिए जो है वो स्पेस दिया जा रहा है। इसमें फोर जो है स्पीकर जो है वो कंपनी प्रोवाइड करेगी और इसका टॉप मॉडल है तो इसमें स्मार्ट रो वाला जो है प्लस वो भी आपको देखने को मिलेगा। उसकी बात जो है अंदर चल के करते हैं। उससे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे ड्राइवर साइड जो है वो आप देख सकते हैं उसका जो है थाई सपोर्ट जो है वो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ से जो है इस लीवर से जो आप रिक्लाइन एंगल को जो है वो चेंज कर सकते हैं और इसके साथ में सीट जो है वो आप यहाँ से आगे पीछे कर सकते हैं। अभी जो है गाड़ी के अंदर चलते हैं। उससे पहले अगर बात करें तो यहाँ पे ए बी सी पैडल्स जो है दिए जा रहे हैं, क्योंकि ये गाड़ी जो है मैनुअल में रहेगी। और अगर हम यहाँ पे फीचर्स की बात करें तो आपको यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का देखने को मिलेगा। इसके साथ में इसमें जो ओ आर वी एम है उसको कंट्रोल यहाँ से किया जाएगा। और यहाँ पे एक बटन दिया गया है जो कि फोल्ड वाला है। जैसे आप यहाँ से इसको प्रेस करेंगे तो ये फोल्ड हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले इसके दो बार टैप करके ऑन करते हैं कंसोल को। तो जैसे ही यहाँ से आप देखना, यहाँ पे जैसे मैंने इसको किया तो आप देख सकते हैं दोनों ओ आर वी एम जो है वो क्लोज हो रहे हैं, जो कि इसके नीचे वाला जो वेरिएंट है उसमें वो फीचर जो है वो नहीं देखने को मिलेगा। इसके साथ में अभी हम गाड़ी के अंदर चलते हैं,
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
ठीक है। अभी डोर को हम करते हैं सबसे पहले बंद। तो जैसे आप देखना डोर की जो है वो साउंड किस तरह की आई, जैसे बंद किया इसको। और आप देख सकते हैं कंसोल जो इस तरह का देखने को मिलेगा और काफ़ी जो है वो प्रीमियम वाला है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रफ वाला है, थोड़ा प्रीमियम सा लग रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्राइविंग टाइम वगैरह आ रहा है, इसको यहाँ से सेट करते हैं। ट्रिप ए है, ट्रिप बी है, और इसके साथ मैं यहाँ से इसमें फ्यूल का बता रहा है, इसके साथ में रेंज वगैरह जो है वो फीचर्स आ रहे हैं। वही फीचर्स आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। और स्मार्ट स्टूडियो वाला है, प्लस वाला है, तो इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं रेंज आ रही है, एवरेज आ रही है। इसके साथ में जो आप कनेक्ट कर सकते हैं एंड्रॉयड ऑटो जो है एप्पल जो है वो चलेगा। और इसके साथ में अगर हम बात करें तो यार सबसे पहले तो मेरे को लग रही है गर्मी, थोड़ा सा इसकी विंडो को रोल डाउन करते हैं।
तो यहाँ से जो है वो रोल डाउन होगी। तो अच्छा यार जैसे मैंने इसको देखना, आप ध्यान से देखना एक बार, एक फीचर बताता हूँ। अब देखो थोड़ा सा आपको लगा ना ग्रीनिश वाला जो है यहाँ पे आ रहा है, ये टिंटेड है इसके ग्लास जो है वो थोड़े से टिंटेड दिए गए हैं, तो इस वजह से ऐसा हो रहा है। अब इसको जो है वो नीचे रखते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके सबसे पहले स्टीयरिंग की। तो आप देख सकते हैं स्टीयरिंग जो है आपको इस तरह का देखने को लेदर रैप जो है इसका स्टीयरिंग रहेगा। इसके साथ में यहाँ पे जो इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल करने के जो है और राइट साइड जो है यहाँ पे जो है क्रूज कंट्रोल वगैरह जो है वो यहाँ पे रहेगा। इसके साथ में ये सुजुकी का बड़ा सा लोगो दिया गया है। हॉर्न जो है वो सिंगल टोन रहेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम वाला जो है वो ये रहेगा और यहाँ पे जो टेलीफोनिक जो है उसके कंट्रोल यहाँ पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ में आप देख सकते हैं एस आर एस की जो है बैचिंग यहाँ पे रहेगी और स्टीयरिंग जो है वो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे जो है आपको फ्रंट और रियर जो है वो वाइपर के कंट्रोल यहाँ पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ में अगर हम बात करें तो हेडलैम्प जो है उसके कंट्रोल यहाँ पे दिए जा रहे हैं। ऑटो वाला जो इसमें फीचर रहेगा, इसके साथ में यहाँ पे हिल डिसेंट वाला भी आ रहा है जो कि यहाँ से चेंज होगा। तो जैसे मैंने किया वो देखो आप बंद हो गया, फिर से दबाया, फिर से ऑन हो रहा है, तो यहाँ से हो रहा है ये। और सेंटर कंसोल आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। इसमें नाइन इंच का जो है वो ये आपको स्टूडियो देखने को मिलेगा। इसकी स्क्रीन जो है नाइन इंच की रहेगी और वॉइस असिस्ट जो है वो इसमें फीचर रहेगा। इसके साथ में एसी के लिए यहाँ पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ में ये नीचे जो है वो हजार्ड का है और इसमें जो ऑटो जो है आपको देखने को मिलेगा एसी। तो ऑटो एसी जो आपको जो है वो टॉप मॉडल में देखने को मिलेगा, जीटा में नहीं आएगा। इसमें दो ही वेरिएंट आते हैं, जीटा और alpha. तो जीटा जो है वो इसका बेस है और alpha जो है वो इसका टॉप है, दो ही आते हैं। तो उसमें ये जो है वो मैनुअल देखने को मिलेगा। इसके साथ में ये जो है वो विंडो वाला रहेगा, ये इसका ट्रैक्शन ऑन ऑफ का है, हिल डिसेंट का है और इसका का जो है वो ड्राइवर डोर का जो है यहाँ से रहेगा। इसके साथ में अगर मैं बात करूँ तो इंफोटेनमेंट सिस्टम में अगर आपने कुछ चलाना है तो उसके लिए पेन ड्राइव यहाँ पे लगेगा और चार्जिंग के लिए ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट जो है यहाँ पे दिया जा रहा है, यहाँ पे स्पेस दिया जा रहा है। तो इस स्पेस को जो है यूटिलाइज करते हैं, यहाँ पे जो है की को रखते हैं। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स जो देखने को मिलेगा, के सीरीज़ का इंजन है। और इसके साथ में अगर हम बात करूँ तो ये इसका जो फोर बाई फोर वाला जो है वो छुटका सा लीवर देखने को मिलेगा और ये मैनुअल वाला है। अगर आप ऑटोमेटिक में जाते हैं तो आपको एक लाख बीस हज़ार जो है एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ट्रांसमिशन जो है वो बदल जाएगा, इस वजह से जो है वो आपको इतने पैसे देने पड़ रहे हैं। और यहाँ पे जो आपको मैनुअल में देखने को मिलेगा, टू इसमें हाई है, फोर हाई है और फोर लो रहेगा। तो इसका बताता हूँ फोर बाई फोर जो कैसे ऑपरेट होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर बाई फोर जो है वो लगा हुआ है। तो यहाँ से सबसे पहले तो आपको जो है लीवर को प्रेस करना पड़ेगा और जैसे आप प्रेस करेंगे, आप पीछे करेंगे, तो जैसे पीछे करेंगे तो यहाँ पे फोर जो है वो लो लग गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है फोर बाई फोर वाला, देखो आप देख सकते हैं चारों टायर्स में जो है वो पावर जा रही है। इसके साथ में यहाँ पे जो है हैंड ब्रेक दी जा रही है, आप देख सकते हैं। इसके साथ में यहाँ पे जो है विंडो को लॉक करने वाला रहेगा, डोर को लॉक कर सकते हैं। और इसके साथ में यहाँ पे जो है रियर की जो विंडोज़ रहेंगी उनको यहाँ से जो है ऑपरेट कर सकते हैं आप।
तो जो रियर पे बैठेगा वो भी इसको ऑपरेट कर सकता है और आगे वाला भी इसको ऑपरेट कर सकता है। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको I R B M जो है वो डे नाइट वाला देखने को मिलेगा, मैनुअल में रहेगा और लाइट इसकी जो है वो यहाँ पे ऑरेंज रहेगी, माइक की प्लेसमेंट यहाँ पे रहेगी। इसके साथ में अगर हम बात करें तो ड्राइवर डोर जो सनवाइजर है वहाँ पे आपको वैनिटी मिरर देखने को मिलेगा। लाइट का यहाँ पे फीचर्स नहीं दिया जा रहा है और यहाँ पे को ड्राइवर साइड भी वैनिटी मिरर जो है वो दिया जा रहा है। इसके साथ में अगर हम बात करूँ सेफ्टी की तो इसमें टोटल जो आपको सिक्स एयर बैग जो है कंपनी प्रोवाइड करेगी। दो फ्रंट में है, दो यहाँ पे रहेंगे और दो जो है वो कर्टन वाले रहेंगे। और इसके साथ में अगर हम ग्रैब हैंडल की बात करें तो आप देख सकते हैं ग्रैब हैंडल जो है वो आपको सॉलिड वाले देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे जो है आप इस तरह के जो आप देख सकते हैं, इसके साथ में ग्लव यहाँ पे स्पेस देख सकते हैं। यहाँ पे जो है वो डिसेंट सा स्पेस दिया जा रहा है। ग्रैब हैंडल यहाँ पे रहा है, इसके साथ में यहाँ पे स्पेस दिया जा रहा है। यहाँ पे आप जो है वो कोई चीज़ जो कोई टिकट वगैरह जो रख सकते हैं। चलिए अब चलते हैं रियर डोर। सो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं रियर साइड और आप देख सकते हैं रियर डोर जो आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। इसकी ट्रिम भी आपको जो है वो रफ वाली देखने को मिलेगी। डोर हैंडल जो आप देख सकते हैं क्रोम में है। इसके साथ में अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं रियर सीट का जो थाई सपोर्ट जो है वो डिसेंट वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एडजस्टेबल जो है वो हेडरेस्ट देखने को मिलेंगे। फिफ्टी फिफ्टी जो है सीट जो है वो फोल्ड होंगी। और अभी जो है इसके अंदर चलते हैं, उससे पहले आपको एक चीज़ और बता दूँ कि यहाँ पे आपको जो पैर नहीं रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं क्रॉस लगा हुआ है, जैसे आप पैर रखें ये टूट सकता है, तो ये जो है आपने ध्यान रखना है। इसके साथ में जैसे हम बैठते हैं तो एक बार डोर को बंद करता हूँ। भाई गाड़ी जो है वो पूरी हिल रही है और देख सकते हैं स्पेस जो है किस तरह का रहेगा। मेरी हाइट जो फाइव नाइन है और मैंने अपनी सीट जो है वो फ्रंट वाले ड्राइवर जो है वो अपने हिसाब से जो है वो सेट की हुई है। तो आप देख सकते हैं स्पेस जो है वो कितना रह रहा है। इसके साथ में आप जो है लेग स्पेस देख सकते हैं इस तरह का है। और अगर हम बात करें तो हेड रूम भी आप देख सकते हैं काफ़ी सही जो है वो मिल रहा है। चलिए अब हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो आपको जो है वो ट्विन जो है कप होल्डर देखने को मिलेंगे और यहाँ पे जो है हम्प देखने को मिलेगा आपको सेंटर में। तो यहाँ पे जो है रियर पे जो दो लोग जो है वो आसानी से बैठ सकते हैं, तीसरा अगर बैठेगा तो उसको थोड़ी सी तंगी होगी। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ से आपको डैशबोर्ड जो इस तरह के देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ से जो है वो इस तरह से जो jimny आपको फ्रंट से देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आप देखो स्क्रीन जो है वो इस तरह की आ रही है, तो बाहर का आपको नज़ारा जो है वो इस तरह से देखने को मिलेगा। इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी आपको बड़ा सा जो है ग्लास देखने को मिलेगा, यहाँ से भी आप बाहर का नज़ारा ले सकते हैं। और एक ये यहाँ पे रियर है। और इसके साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी ग्रैब हैंडल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लाइट जो है वो आपको ऑरेंज में देखने को मिलेगी। चलिए अब चलते हैं इसके बूट की तरफ। तो आप देखें यहाँ पे जो है सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये पेट्रोल वाली गाड़ी है तो इसमें 40 लीटर जो है यहाँ पे आपको जो है उसकी कैपेसिटी देखने को मिलेगी। चलते हैं इसमें बूट को ओपन करें तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर जो दिया जा रहा है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हाइड्रोलिक जो है वो देखने को मिलेगा। और इस तरह से जो इसका बूट स्पेस जो दिया गया है। और इसमें अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है वो ट्वेल्व वोल्ट का जो है सॉकेट देखने को मिलेगा। इसके साथ में यहाँ पे लाइट दी जा रही है, ऑरेंज यहाँ पे लाइट रहेगी। और अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है आप देखना यहाँ पे दो पोजीशन जो है दी जा रही हैं, तो उसको मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे आप इसकी सीट को जो है आगे कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। तो जैसे आपने इसकी सीट को फोल्ड कर दिया और दूसरी वाली को भी फोल्ड कर दिया, तो फोल्ड करने के बाद जो है वो स्पेस जो बच रहा है वो बन रहा है 332 लीटर का। यहाँ पे स्पेस जो है वो दिया जा रहा है। और अगर आपने यहाँ पे इसकी सीट जो है वो यहाँ पे, यहाँ पे देखना दो पोजीशन है, एक ये पोजीशन है और एक ये पोजीशन है। इन दोनों पोजीशन में डिफरेंस आ जाएगा। अगर आपने इसकी सीट को फर्स्ट पोजीशन पे रखा तो इसमें जो स्पेस बनेगा वो बनेगा 219 लीटर का। और अगर आपने इसको इसकी सेकंड वाली पोजीशन पे रखा, अगर आपने थोड़ा सा पीछे कर दिया इसको, तो 211 लीटर जो इसका स्पेस जो है वो देखने को मिलेगा। और इसके साथ में अभी इस सीट को भी यहाँ से अनफोल्ड करते हैं तो आप देख सकते हैं jimny जो है वो आपको इस तरह से देखने को मिलेगी। और अगर बात करें तो ओवरऑल लुक जो है वो इस तरह की रहेगी। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस जो है 210 mm की देखने को मिलेगी। ऑफ रोडिंग के लिए जो है वो काफ़ी सही रहती है। सो दोस्तों, अभी हम बात करते हैं jimny के इंजन की। तो आप देख सकते हैं इसका इंजन जो है वो इस तरह का रहेगा और के सीरीज़ का इंजन है, के वन फाइव जो है बी जो है वो इसका सीरीज़ रहेगा और 1500 सीसी का आप समझ सकते हैं कि इंजन है। तो इसकी अगर हम पावर की बात करें तो इसकी पावर जो है वो 104 जो है वो पीएस रहेगी और इसके साथ में ये टॉर्क प्रोड्यूस करेगा one three four, one hundred thirty four newton metre की जो है ये टॉर्क जो है प्रोड्यूस करेगा। और इसके साथ में अगर हम इसकी बात करें माइलेज की तो कंपनी ने क्लेम की है 16 के आसपास, तो ये आपको जो है 14 के आसपास जो ऑन रोड आपको जो है बड़ी आसानी से जो है इसकी माइलेज मिल जाएगी, क्योंकि सुजुकी वाले जो हैं वो माइलेज पे जो है ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो इसमें माइलेज जो है आपको अच्छी खासी जो है देखने को मिलेगी।